हेलो दोस्तों एक बाद फिर से सुआ था आपका मारे यूट्यूब चैनल कंप्यूटर टिप्स में दोस्तों आज बात करते हैं हम अपने कंप्यूटर से और मॉबाइल से गीमेल अकाउंट को किस तरह के से क्रेट कर सकते हैं करना है अगर आपके पास ऑजड़ी जीमेल डाल के साइनिन कर सकते हो लेकिन हमें तो क्रेट करने लिए हम क्या करेंगे आप देखो कि नीचे क्रेट अकाउंट को अप्शन आ रहे हैं क्रिविजनेस तो आपने एक तो आपने की सी पर सुल यूज के लिए आगे तो आपने बिजनेस के लिए तो आपने किस पर करना है wow अब भी एक form खुल के आएगा, form में आपके पास सबसे पहला option आता है, first name और last name आता, आप में first name डाल देना है, जैसे मैं डाल देता हूँ, sumit, और last name त्यागी, आप कोई भी email id आप as a username pick कर सकते हो, तो जैसे मैंने त्यागी, sumit डाला और tap प्रेस किया, तो ये मेरे को क्या कर ये दिखा रहा है, that username is taken, मतलब त्यागी, sumit at gmail.com ता, वो किसे ने already taken किया हुआ है, आपको पता होगा दोस्तों, gmail या कोई भी email account जो होता है, वो unique होता है, आप एक ही नाम सी दो email id नहीं create कर सकते हैं, इसलिए हम इसको unique category में डालते हैं, अब जब already त्यागी, sumit ताम से available नहीं है, लेकिन ट्यागी, sumit 344 available है, अगर आपको ये ठीक लगता है, तो आप यहाँ से click कर सकते हो, अजरवाइस यहाँ से क्लिक भी कर सकते हो, तो मेरे को यह ठीक लग रहा है, मैं यहाँ से click करूँगा, और यहाँ से में password अपना, जो भी, मेरे को create password करना हो, वो create password कर जो भी password आपने, इस email ID का आप चाहते हो, वो यहाँ से आप डाल सकते हो, और यहाँ से आप 100 वाले बटन पर click करो, तो यह password आपको 100 भी हो जाएगा, फिर आपने क्या करना है, आपने करना है, next वाले बटन पर click, जैसे ही आप next वाले बटन पर click करोगे, आप इस google form के second वाल at gmail.com लिखा हो भी आ रहा है, अब यह आप से क्या कुछ रहा है, phone number, phone number again यहाँ पर optional है, आप चाहो तो दे सकते हो, otherwise नहीं भी दे सकते हो, लेकिन आपको mandatory है कि आपको या तो email ID या phone number, कोई भी ID जिरूर देने पड़ेगी, क्योंकि in case आपको अपना account भूल जाते हो, या आपको account अपना recover करना है, तो आपको इन दो ही median है, तो आप phone पर OTP मंगा सकते हो, या जो आपने recover account के लिए email ID दिया हो है, उस पर भी OTP मंगा सकते हो, जैसे में एक phone number देता हूँ, अब यहाँ से मेरे response क्या पूछ रहा है, date of worth, तो rate of worth में डाल देता हूँ, जो भी आपकी system, तो जो भी आपका gender है, वहाँ से पीक कर सकते हो, और यहाँ से इसकी information भी आप चेक कर सकते हो, कि आपके यह information क्यों मांग रहा है, तो यहाँ पूरा Google ने पूरा एक page बनाया हूँ, यह page आपको खुल जाएगा, इस page में आपको पढ़ सकते हो, गूगल आपकी जो securities पर प OTP आएगा, 6 digit के verification code आएगा, आपने यहाँ से send वाले button में click करना है, और आपने अपना OTP यहाँ से pick कर लेना है, आपने यहाँ से verify वाले option में click कर देना है, अब यह क्या पुछ रहे, get more from computer, for example, your number when you use to receive a video call or message, make Google services include ads more relevant to you, more option में आप जाओगे, तो more option में अब यहाँ से जागा, तो yes, I am in कर सकते हो, या add my account for security only भी कर सकते हो, तो मैं यहाँ से add my account for security कर लेता हूँ, क्योंकि अगर मैं इसको I am in कर देता हूँ, तो मैं बस unnecessary message आएगे, जो promotion के लिए होगे, तो Google क्या करेगा, अगर हम इस वाले option पर click करते हैं, तो यह Google हम हमारा जो number है, वो अपने partners को या अपनी promotional activities में अपना हमारा number जागो सब्लेट कर देगा, और मैं पास काफी messages आने शुरू हो जाएगे, इस से बचने के लिए आपने क्या करना है, आपने add my number for account security only भी क्लिक करना है, और यहाँ से आपने done कर देना है, जैसे ही आप done करोगे, आपके पास privacy and terms वाला option खुल के आएगा, आपने इसको agree करने के पास आपका time को create कर रहा है, जैसे थोड़ा time के बद आपका account है, वो इस तरीके से आपका create होके आ जाएगा, तो यह इस तरीके से आपने email account को system से create कर सकते हैं, आब देखते हैं आई अपने डीमिल एकाउंट को फोन से कैसे करेेट करते हैं कि दोस्तों से करने के लिए तो सrese करने के लिए आपने क्या करना है कि पह를 आपने क्या करना है अपने Gmail app phone पर click करना है और यहाँसे जो आपकी already app phone के अंदर है आप फोली आप पर click करने के बाद यहाँसे add new account पर click करोगे आपके पार setup email का option आएगा और हैंसे आपके OWL का ग्रेया है Google का अपने है하通ुक। होट मेल अपके पास कोई डॉमेन हे अपना उसके नाम से अपना कॉंट कर सकते हुए हो ऊपने हैं प्रोसेस होगा जो प्रोसेस हमने अभी सीखा है आपने यहां से अपना create account पर click करना है, for myself पर से अपना first name और last name पर ब्ट करना है, फिर next करना है, और date of worth को पिक करना है, आपने gender पिक करना है, फिर आपने हैं से अपना create gmail address, जो भी आपका gmail address आप चाहते हो, वह आपने आप से pick करना है, तो आप यहां से आप लिख भी कर सकते हो, यहां से आप अपने यूज मोबाइल वाले पर किलिक करना है, तो यूज मोबाइल जब आप करोगे, तो आपको जो फोन नमबर है, वो as a Gmail account आपका create हो जाएगा, तो यह पूछ विरा है, यूज इस नमबर को यूज करना चाहते हो तो आप इस पर किलिक कर सकते हो, अधरवाइस Gmail account बाले पर किलिक कर सकते हो, तो इसके बाद कि प्रोसेस में वो सेम ही होंगे, मैं एक unnecessary email account नहीं बना रहा हूँ, यूकि मैंने आपको अभी इसी वीडियो में एक Gmail account create करके दिखाया था, जो हमने system से गिया था, तो दोस्तो ब bell icon को press करना बिलकुल न भूले, ताकि मेरी वीडियो की latest update आप तक सबसे बहले पहुंच पाए, thank you, thanks for watching.